नमस्कार दोस्तों, welcome to Hit TV. Kidney के बीमार होने पर ये पांच संकेत देता है शरीर। kidney हमारे शरीर का सबसे अहम अंग है। यह हमें सेहतमंद बनाने के लिए कई अहम कार्य करती है। यही वजह है कि हेल्दी रहने के लिए kidney का हेल्दी होना जरूरी है। हालांकि कई वजहों से हमारी kidney विभिन्न समस्याओं का शिकार हो जाती है, जिसका हमें अंदाजा भी नहीं होता है। ऐसे में kidney के बीमार होने पर शरीर में कुछ संकेत नजर आते हैं। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमारे हर अंग का हेल्दी रहना जरूरी है। शरीर के पूरे विकास और तरीके से इसका कार्य करने के लिए सभी अंगों को सुचारू रूप से काम करना जरूरी है। अगर हमारा कोई अंग अस्वस्थ है जो इसकी वजह से हम भी बीमार हो जाते हैं। kidney शरीर के इन्हीं जरूरी अंगों में से एक है जो हमारे शरीर में कई महत्वपूर्ण कार्य करती है। हमारे शरीर में ब्लड को फिल्टर करने का काम करता है, जिससे हमारे पूरे शरीर को पोषण मिलता है। हालांकि कई वजह से kidney कई समस्याओं का शिकार हो जाती है, जो आगे चलकर गंभीर बीमारी का कारण बन सकती है। अगर kidney खराब हो जाए तो हम कई तरह के गंभीर समस्याओं की चपेट में आ सकते हैं। ऐसे में जरूरी है कि समय सेहत रहना, kidney से जुड़ी किसी भी समस्या का जल्द से जल्द निदान कर इसका इलाज किया जाए। ऐसे में आज जानेंगे उन संकेतों के बारे में जो kidney के बीमारी होने पर हमारे शरीर में नजर आते हैं। थकान, हर समय थकान महसूस होना खराब kidney की ओर एक इशारा है। ऐसे में खून में धीरे-धीरे टॉक्सिन जमा होने लगते हैं, जिसकी वजह से अत्यधिक थकान महसूस होने लगते हैं। नींद की समस्या, अगर आपको नींद में कमी लग रही है तो हो जाइए सावधान। यह kidney खराब होने का ये संकेत हो सकता है, जिसके लिए आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेना चाहिए। ऐसे में ब्लड अच्छे से फिल्टर नहीं हो पाता है और शरीर की गंदगी शरीर में ही रह जाती है, जिससे व्यक्ति को नींद नहीं आती है और इसके कारण मोटापा भी बढ़ने लगता है। ड्राई स्किन, जब kidney में मिनरल्स और अन्य पोषक तत्वों की कमी होने लगती है तो पेशेंट की स्किन ड्राई हो जाती है और उसमें खुजली की समस्या उत्पन्न होने लगती है। बार-बार यूरिन आना, बार-बार यूरिन का आना भी kidney से जुड़ी समस्या का संकेत है। साथ ही पेशाब में खून का आना भी kidney के खराब होने का संकेत है। हमारे शरीर में ब्लड से यूरिन को अलग करने का काम हमारी kidney ही करती है, लेकिन जब वह खराब होने लगती है तो पेशाब में खून आने लगते हैं। यूरिन का जगदार होना भी kidney खराब होने का लक्षण है। आंखों के आसपास सूजन, अगर आपके आंखों के आसपास सूजन हो गई तो बिल्कुल ही नज़रअंदाज ना करें, यह भी kidney खराब होने का संकेत है। इसे पफी आई सिंड्रोम कहते हैं, जिसमें kidney शरीर का बहुत सारा प्रोटीन यूरिन को सप्लाई करने लग जाती है। धन्यवाद।